एक बर फिन आपका स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे X-LOOKUP फर्मूला को Excel में हम लोग कैसे यूज़ करते हैं और आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि X-LOOKUP फर्मूला Microsoft Excel का काफी जादा यूज़ होने वाला फर्मूला है और ये V-LOOKUP से काफी बहतर काम करता है जिसको यदि आप सीख लेते हैं तो आप बड़े से बड़े डेटा को बड़ी ही आसानी से इसमें यूज़ कर पाएंगे तो यहाँ पर मैं आपको दो एक्जामपल दे करके बताऊंगा कि कैसे हम लोग X-LOOKUP फर्मूला को यूज़ करते हैं और यही नहीं आगे भी आपको X-LOOKUP फर्मूला के और भी कई एडवांस तरीके हैं यूज़ करने की जो भी जल्दी आपको मिलेंगे हमारे इसी चैनल पर तो आपको करना कुछ नहीं है सिंपली आपको हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और नोटिफिकेशन आइकलन को भी आल पर सिट कर दीजेगा ताकि जैसे मैं वह वीडियो डालूंगा आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे तो चलिए बढ़ते हैं एक्जामपल वन की तरफ जहां पे हम लोग पता करेंगे कि जो हमारा इंप्लॉई आइडी है इसमें हमारा टोटल सेल कितना हुआ है ठीक है यह हमारा सिम्पल एक्जामपल है जिसको आप एक बार देखते हुए चलिए तो चलिए हम लोग यहां पे एक्स लुक आफ फॉर्मूला को अपलाई कर देते हैं अब देखिए जैसी आप यहां पे एक्स लुक आफ फॉर्मूला लिख देंगे उसके बाद यहाँ पे आपके पास इस प्रकार से उसका जो formula का description होता है वो आपको यहाँ so होने लगेगा तो यहाँ पे सबसे पहले पुछा जाता है आपसे lookup value यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे इस वाले cell को select कर लेना है और comma दीजिएगा इसका मतलब होता है कि जो भी हम यहाँ पे type करेंगे उसको यह डूंड के निकालेगा आप यहाँ पे lookup array इसका मतलब होता है कि कहाँ पे खोजेंगे ठीक है यहाँ पे हम जो भी data देंगे यह इसको कहाँ पे search करेगा तो यह search करेगा हमारा employee ID में ठीक है उसके बाद आपको comma देना है अब यहाँ से आपको return array देना है वी lookup formula में क्या होता था कि वहाँ पे हमको column बताना पड़ता था कि 1 में 2 में 3 में इस प्रकार से ढूंडोगे बट यहाँ पे आपको वैसा कुछ नहीं करना है return array में हम इसको बताएंगे कि जो भी यह हमारा ID number को मानके चलिए देत है तो उसके बाद यह हमको कौन सा data दिखाएगा तो हमको देखना है total sale ठीक है उसके बाद आपको कुछ नहीं करना simply bracket को close कीजिएगा और enter press कीजिएगा तो आपका data यहाँ पे आ जाएगा घबराइए नहीं क्यूंकि अभी तक हमने यहाँ पे कोई भी data को find करने के लिए य जैसी हम यहाँ पे लिख देते हैं 200 और enter करते हैं तो देखिए उसका जो total sale था वो यहाँ पे आ जाता है ठीक है और चलिए अब बढ़ते हैं example 2 की तरफ जो की काफी ज़्यादा advance है और इसको सीखने में भी आपको बहुत मजा आने वाला है तो हम क्या करते हैं इसका जो heading स पूरा heading है हम इसको पूरा copy कर देते हैं और चलिए यहाँ पर हम लोग इसको use कर देते हैं पेश कर देंगे आप देखिए अब हम लोग क्या करने वाले हैं आप हम लोग पता करेंगी कि जो हमारा employee ID है इसमें हम लोग name, designation, total sale और address पूरा हम लोग सर्च करा के देखेंगे त तो इसको आप जरूर देखिए किस प्रकार से हम लोग करेंगे और वे look up formula में क्या होता था कि हमको सभी में एक एक करके formula apply करना पड़ता था लेकिन x look up formula में ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा simple हम एक बार formula लगाएंगे और सभी data को हम लोग देख सकते हैं तो देखिए कैसे इसको apply करना है नेम वाले option में हम click करेंगे और यहाँ पे हम लोग x look up formula apply करेंगे देखिए लुक अप में हम लोग क्या करेंगे इसको वापस से id number पर हम लोग सर्च कराएंगे और गोमा देदेंगे देखिएगा हम अई-इदि नम्बर पर सर्च करा रहे हैं आप इसी नेम में हो गया किसी भी चीज में सर्च करा सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपके वल अई- देखना है तो हम क्या करेंगे पूरा डेटा को select कर लेंगे और वापस इसको bracket close enter ठीक है अब यहाँ पर जैसी हम लोग इसको देते हैं कि हमको भाई 201 में क्या name क्या designation है total seal कितना है address कितना है हमको बताओ enterprise करते ही देखिए जादू इस प्रकार से आपको पूरा data वहाँ दिखा देगा जितना तक आपने range दिया था उस range से जितना data मिलेगा वो पूरा आपको दिखा देगा अब चलिए अब आपको और एक चीज बता देते हैं तिसरे example जो की काफी ज़्यादा minor रगता है अब यहाँ पर मान के चलिए हमने कोई गलत number टाइप कर दिया तो इसका जो error होगा वो भी आपको जिस name नेम के अंदर आपने formula लगाया था यह cable error आपको वहीं देखना पड़ेगा बाकि sales में आपको कहीं पर भी error देखने को नहीं मिलेगा और तो यदि हम यहाँ पे कुछ custom message दे देते हैं कि hashtag na का जो error आ रहा है यह नहीं दे इसके बदले में हम कुछ link देते हैं उसके लिए हम क delete कर देंगी, comma देंगी और जैसे कि आपको पता ही है कि we look up formula में हम लोग को if का जो formula होता है उसको add करना पड़ता है तब जा करके हम लोग कोई message दे पाते हैं but x look up में ऐसा कुछ नहीं है हम लोग direct message दे सकते हैं जैसे inverted comma के अंदर हम लिख देते हैं यहाँ पे कि data code not data not found ठीक है inverted comma close करके bracket को भी हम लोग close कर देंगे और enter press कर देंगे तो देखिए data not found आ गया एक बार चलिए हम वापस से करके दिखा देते हैं यहाँ पे हमने 200 एक search किया तो उसका data यहाँ पे आ गया उसके बाद यदि हमने कोई गलत number search कर दिया तो उसका data मौजूद नहीं है यह बता देगा तो इस प्रकार से आप xlookup formula को apply कर सकते हैं और अपने excel में काफी ज़्यादा advance work कर सकते हैं और यह तो कुछ नहीं था दोस्तों यह तो स्रीप एक basic तरीका था xlookup formula का आपको इससे भी कई ज़्यादा advance level के तरीके हमारे इस चैनल पर जल्दी मिल जाएंगे तो आप हमारे इस चैनल को subscribe करके रखी और notification bell को भी all पर set कर दीजी ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँगा आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे और यदि आप सीखना चाहते हैं एक्सेल में professional attendance इट को कैसे तयार करते हैं जो की fully automatic रहता है तो उस वीडियो का link आपको i button में और description में देदूँगा आप वहाँ से जा करके उस वीडियो को जरूर देखिएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में